nagpur जिले में पिछले सप्ताह भर में कोविड संक्रमण ने रोजाना नए रिकॉर्ड बनाए, पर शुक्रवार को कुछ राहत मिली। संक्रमण के आंकड़े पाँच सौ इकसठ की कमी के साथ तीन हजार दो सौ पैंतीस पर पहुंच गए, लेकिन मौत के आंकड़ों ने डरा दिया।
अक्टूबर के पहले सप्ताह के बाद शुक्रवार उन्नीस मार्च को जिले में रिकॉर्ड पैंतीस मौत हुई। इसके पहले एक दिन में पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस के दिन छत्तीस मौतें दर्ज की गई थी। nagpur जिले में अब तक कुल एक लाख पचासी हजार सात सौ सत्तासी पॉजिटिव मिले और चार हजार पाँच सौ तिरसठ की मौत हुई। पिछले तीन दिनों से nagpur जिले में पंद्रह हजार से अधिक नमूने की जांच की जा रही है। प्रशासन ने टेस्टिंग और ट्रेसिंग पर जोर देना शुरू कर दिया है। इसी वजह से संक्रमितों के आंकड़े बेतहाशा बढ़ रहे हैं। लेकिन मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी ने शहरवासियों से नहीं घबराने की अपील की, पर संयम के साथ कोविड नियमों का पालन करने को भी अपील की। मिले संक्रमितों में शहर के दो हजार पाँच सौ चौबीस, ग्रामीण के सात सौ आठ और जिले के बाहर की तीन है। मृतकों में शहर की तीस, ग्रामीण के नौ और जिले के बाहर की तीन है। आंकड़ों पर गौर करें तो पाएंगे कि गुरुवार की तुलना में शुक्रवार को शहर में जहां नए संक्रमित तीन सौ उनासी घटे, वहीं ग्रामीणों में एक सौ बहत्तर संक्रमित कम हुए। पर गुरुवार की तुलना में शुक्रवार को ग्रामीण में तीन, शहर में नौ मौत अधिक हुई है। nagpur जिले में सक्रिय मरीजों की संख्या पच्चीस हजार पाँच सौ उनहत्तर पर जा पहुंची है। इसमें शहर के बीस हजार पाँच सौ चौपन, ग्रामीण के पाँच हजार पंद्रह संक्रमित है। पिछले चार दिनों में nagpur जिले में छह हजार पाँच सौ उनासी सक्रिय मरीज बढ़े हैं। सक्रिय मरीजों में छह हजार चार सौ इकसठ विभिन्न सरकारी व निजी अस्पतालों में भर्ती है, जबकि होम आइसोलेशन में उन्नीस हजार एक सौ आठ संक्रमित है। nagpur जिले में लगातार दूसरे दिन सोलह हजार से अधिक जांच किए गए। शुक्रवार को जिले में सोलह हजार सड़सठ नमूने जांचे गए। इसमें शहर के दस हजार सात सौ अठारह, ग्रामीण के पाँच हजार तीन सौ अड़तालीस। इससे पहले गुरुवार को रिकॉर्ड सोलह हजार एक सौ उनतालीस नमूने जांचे गए। अब तक nagpur जिले में चौदह लाख छियालीस हजार आठ सौ सोलह नमूने जांचे गए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, B C news, Nagpur.